अजिब आपको जानकारी दे रहे हैं कि जातक क्या कब होगा इसके पेले आप पार्ट 1,2,3 देख लीजिए आप पार्ड फूर में आपको जानकारी दे रहे हैं कि जातक का व्याओ कब होगा उसके लिए और किस तरद से इसको देखा जा सकता है वो बताने कि आपको कोशिज कर जाए है यह जानने के लिए कि आपको हम बता दें कि जब कभी जब जातक का व्याओ के मारे में जानकारी लेते हैं तो हमें लगन भाव देखना पकता है लगन भाव के स्वामी को देखना होता है सब्तमभाव को देखते हैं सब्तमभाव के स्वामी को देखते हैं तथा गुरू और शुक्र की इस्थिति को देखा जाता है यह साथ साथ देखने के बाद में अगर साधी के योग बन रहे हैं तो कैसे देखें तो आप एक और जानकारी आपको दे रहे हैं कि जब भी यह पे जो लगन बं रहा है कण्या लगन बन रहा है कर दूसरा है अ-बहु को चलेकं सब्सक्राइब च्छटा यह च्छूटा यह द्सपाल्व का टुटेस से लगने से दुसरा भाव उसके स्वामयों को डूतीेस तरह minority है सुखर नम्मर के रासि उसका मालिक बनता है कि पॉख्र बनता है पाद erro को जो कि सुख्र है या बैठा है गयर्व भाव में तो जब भी इसके शुक्र की दसा अंतर दसा चलेगी तो उस टाइम भी जातक क्या व्याव होने के संभावना बढ़ जाती है और दूति भाव जो भी आपकी कुंडली हो उसका दूति भाव देखिए उसका जो स्वामिग्रव बनता है उसकी जैसे इसमें शुक्र बन रहा था इसके शु पर सटमच ये सब्सक्क्र के साथ हुआहा सब्सक्र बैठात हो ये सब्सक्र के सामीग्रु 사धिय इसके शुक्र यसक्र बैठा इस तरह से उसक्र पाटर हो तो तो सत्मेश की दसा ये सत्मेश कुन सा है गुरू की दसा ये अंत्र दसा में भी व्याव संभव होता है तो हमने किस तरह से जाना कि जब सुक्र के साथ अगर बैठ जाता है ये सत्म भाव का स्वामी सुक्र के साथ जब बैठ जाता है तो सत्मेश ने गुरू की दसा अंत्र इस तरह से आप जान सकते हैं कि नौ में यहां पर कि यहां पर नौम भाव एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नौ नौ मंगल बनता है नौ में जो राशी है वो सुक्र बनती है तो नौ में सब बूलते हैं उसको तो नौ में सुक्र यहां बेठा है जब इसकी दसा अंत्र दसा चलती है तब भी यहां होने के योग बनते हैं इसी प्रकाश से यहां पर दसंभाव का दस में देखेंगे तो एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नौ दस यहां दसंभाव में जो राशी बनी है वो बुद्ध की राशी बनेगी और वो बुद्ध बैठा यहां पर तो इस तरह से जब दसंभाव के स्वामी की यह दसा यह अंत्र दसा चलती है तब भी भ्याव संभाव होता है इसका मतलब हो कि आपकी जोगी कुली है उसमें आप अपने लगने से गिनिये दस नमबर तक जाएए एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नौ दस ऐसा आपकी कुल्डी में देखिए और वहां जो भी रासी है उसका स्वामी जो बनता है उसकी अगर जिसे यहां बुद्ध है है जब इसकी 105 बन चुके हैं इस तरह यह देखा गया कि सत्तमेज, है हम satisf tastes मेश हम देखेंगे वा स्वामी को सत्तमेज वो गुरू है तो जब यह गुरू मैं कि हसके साथ जो भी घ्रफ बैठे हो यहां कुझ से जुक सुकर य्या केकृ बैठा तो सब्सक्राइब करते हैं उनकी अगर दिसार दिmmm की चले तब तब भी व्याव संभव होता है तो इसमें आप जातक का अगर सुक्र की दसांतरसा चलेगी तब भी जातक का व्याव होगा तो आप भी अपने कुनली देखिए उसमें देखिए कि यह जो साथ में भाव का जो स्वामी कहां बैठा है और उसके साथ में कुन से गरव बैठे है वह गरह की जब दसांतरसा चलेगी तब भी साथी संभव हो सकती है यह जो भी हमने अभी चारों को पाड़ बताया है इसमें वरल और कन्या दोनों के लिए यह प्रसितियां अगर आपकी कुनली में बन रही है तो जातक के व्याव होने की संभावना बन सकती है तो आपने अगर हम मैं सलाजर होसिलाल चाहरे अगर आपको टेलीफोनी कंसल्डेशन करना चाहते हैं तो मेरा मोबाइल नमर है आप मामली सी दक्षणा के द्वारा यह जानकारी आप भी जानना चाहते हो और तो आप मुझे टेलीफोनी कंसल्डेशन कर सकते हैं आपको मेरा वीडियो अगर पसंद आया हो तो मेरी चैनल एस्टरलाजी सिंप्लिफाइट को सब्सक्राइब कीजिए मेरी चैनल है एस्टरलाजी सिंप्लिफाइट और इसमें आप गंटी जो है उसको भी आप क्लिक कीजिए तो जैसे ही आपको मेरा वीडियो यूटूब पे अपलोड होगा आपको जानकारी प्रात्प होगी आपको वीडियो देख सकते हैं अपने मित्रों को भी बता सकते ह इस तरह आप मेरा वीडियो देखा इसके लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद